Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है First in India. तो हम इस वीडियो में कवर करेंगे कि 2021 में जो पहली बार इंडिया में हुआ है और यहाँ पे सारे ही क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, who has become the first Indian player to win the under 15 girl category title in the junior US Open squash tournament 2021? तो ये खिताब जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन है? उनका नाम है friends Anahat Singh. The answer is option number B. Next question देखिए, which has become the first union territory of India to have 100% vaccination? The answer is Andaman and Nicobar. तो फ्रेंड्स, अंडमान निकोबार पहला ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जहां पर 100% जो है वैक्सीनेशन हो गया। इसके बाद देखिए, which state has become the first in the country to launch the Udan scheme? और उड़ान स्कीम क्या थी? To distribute free sanitary napkins to women and girls. तो ये योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना था Rajasthan. The answer is option number A. Next question, where has India's first international arbitration and mediation centre been inaugurated? तो सबसे पहला जो अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थ-, मध्यस्थता है उसका जो सेंटर है इसे हैदराबाद तेलंगाना में इसका उद्घाटन किया गया। तो देखिए डायरेक्टली आपको ध्यान रखना है कि ये जो पहला बार जो भी चीज़ हुई है वो कहाँ पे हुई है, उसका प्लेस आपको ध्यान रखना है। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम पर्पज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है अगला, who has become the first Indian player to win a silver medal in the BWF World Badminton Championship? The answer is Kidambi Srikanth. Friends, Kidambi Srikanth विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, which is made of India's most expensive day tea sold? The answer is delightful gold tea, जिसे हिंदी में बोलेंगे मनोहारी गोल्ड टी, जो कि भारत के सबसे महंगे दिन में बिकने वाली चाय बनी। इसके बाद देखिए, who has launched India's first green hydrogen microgrid project? Answer is NTPC. तो फ्रेंड्स, एनटीपीसी ने भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना की शुरुआत करी है। अगला question, which has become the first state in India to administer the second dose of corona vaccine? तो कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज लगाने वाला पहला राज्य कौन सा बना? Answer is Himachal Pradesh. मतलब क्वेश्चन का मतलब ये है कि 100% यहाँ पर जो दूसरी डोज है इसका वैक्सीनेशन हुआ है। तो स्टेट का नाम है हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which bank has launched India's first credit card जो कि रिसाइकिल्ड पीवी प्लास्टिक से बना है? तो ये पहला ऐसा क्रेडिट कार्ड है जिसे H S B C bank के द्वारा लॉन्च किया गया। तो आंसर इज़ ऑप्शन बी. अगला question, which state form India's first cyber tehsil? तो साइबर तहसील बनाने वाला कौन सा पहला राज्य है? तो राज्य का नाम हो जाएगा friends Madhya Pradesh. Next is which state has the drone delivery of medicine taken place for the first time in country? देखिए पहली बार ऐसा हुआ है कि डिलीवरी, जो दवाओं की डिलीवरी है वो ड्रोन की हेल्प से हुई और ये कौन से राज्य में हुई है? The answer is Meghalaya is the right answer. Next question देखिए, in which state India's first grass conservatory has been developed? Answer is Uttarakhand. तो उत्तराखंड राज्य में भारत का पहला घास संरक्षण जो क्षेत्र है इसको विकसित किया गया है। Next is India's first stealth guided missile destroyer I N S Visakhapatnam has joined the India Navy, who built it? तो देखो इसे इंडिया नेवी में शामिल किया गया है। क्वेश्चन में पूछा है कि इसका निर्माण किसने किया है? The answer is Mazagon Dock Ship Builders Mumbai के द्वारा इसका निर्माण किया गया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। In which city the country first fisheries business incubator has been inaugurated for the development of fishery sector? तो जो फिशरी सेक्टर है उसके विकास के लिए देश का पहला फिशरी बिजनेस इंक्यूबेटर को इसका उद्घाटन किया गया है और कहाँ पर किया गया है? तो friends correct answer is Gurugram में इसका उद्घाटन किया गया। इसके बाद देखिए, where was the India's first grass conservatory inaugurated? The answer is Ranikhet Uttarakhand. तो देखो उत्तराखंड भी पूछ सकते हैं फ्रेंड्स आप लोगों से और ये भी पूछ सकते हैं कि उत्तराखंड में कहाँ पर इसका उद्घाटन किया है, तो रानीखेत। तो आप दोनों तरीके से इस क्वेश्चन को ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at which railway station Indian Railway has launched pod hotel for the first time? तो कहाँ पर पहली बार इसे लॉन्च किया गया है? Answer is Mumbai railway station में पहली बार जो है पॉड होटल को लॉन्च किया गया। इसके बाद है देखिए, India's first food security museum is open in which state? Answer is Thanjavur Tamil Nadu में भारत का पहला खाद्य संग्रहालय खुला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which has first state in the country to operate metro in five cities. तो कौन सा शहर है जो पांच, मतलब कौन से स्टेट में पांच शहरों में मेट्रो संचालित करने वाला ये देश का पहला राज्य बना है? The answer is Uttar Pradesh is the correct answer. Question number next देखिए, which state of India has made the country's first bamboo cricket bat and stump? Answer is Tripura. तो भारत के त्रिपुरा राज्य में देश का पहला बांस क्रिकेट बैट और स्टंप बनाया है गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, from which railway station did the country's first Ramayana circuit train depart? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा देखिए सफदरगंज, जो कि कहाँ पर है? दिल्ली में है, जहाँ पर देश की पहली रामायण सर्किट ट्रेन, अ, जो है रेलवे स्टेशन से रवाना हुई है। इसके बाद है, where has first open air rooftop drive in movie theatre in India been inaugurated? तो देखिए ये जो मूवी थिएटर है ना, ये ओपन एयर रूफटॉप, अ, थिएटर है और इसका इनॉग्रेशन जो है वो मुंबई महाराष्ट्र में किया गया। Next is, what is the name of India's first manned maritime expedition to conduct research in depth of the sea? ये जो देखिए मैरीटाइम एक्सपेडिशन है ना, इसका जो इस्तेमाल किया जाएगा सी के गहराई में रिसर्च करने के लिए किया जाएगा और इसका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इसका नाम है Samudrayaan. Option B is the correct answer. इसके बाद which company will build India's largest green hydrogen plant? The answer is GAIL India Limited. Bharat का सबसे बड़ा इन्होंने हरित हाइड्रोजन संयंत्र बनाया। इसके बाद है where was the India's largest aromatic garden inaugurated? The answer is Nainital, Uttarakhand. तो भारत का देखिए सबसे बड़ा सुगंधित उद्यान जिसे कहेंगे एरोमेटिक गार्डन, और फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किया गया है नैनीताल उत्तराखंड में। Next is which has become the first state in India जो कि आपका, अ, खुले में शौच मुक्त और बिजली हासिल करने वाला पहला राज्य बना है, तो उस राज्य का नाम है friends Goa is the correct answer. Next is at which port India's first radio over internet protocol system has been inaugurated? Answer is Shyama Prasad Mukherjee port, जो कि कहाँ है? कोलकाता। और ये भारत का पहला radio over internet protocol system को उद्घाटन करने वाला, अ, बन गया है पहला पोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state for the first time in the country Banni buffalo calf has been born by IVF technology? तो ये कौन से स्टेट में है जिसमें, अ, ये जो काफ है इसका जन्म हुआ है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा Gujarat is the right answer. Next question है, which has become the first district in the country to apply both doses of corona to every adult? तो हर वयस्क को कोरोना की दोनों डोज लगाने वाला देश का पहला जो जिला है वो कौन सा है? Kinnaur, Himachal Pradesh is the right answer. Next question पे बढ़ते हैं। Which state has become the first state in the country to approve the wildlife action plan? Answer is Maharashtra. तो देखिए महाराष्ट्र राज्य है जो कि वाइल्ड लाइफ एक्शन प्लान को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य बना है। इसके बाद है next question, for the first time in the country which company has directly launched LPG for one ship to another. तो एक जहाज़ से दूसरे जहाज़ में सीधे एलपीजी लॉन्च किया है और ये ऐसा पहली बार हुआ है कंट्री में। किसने किया है? Answer is Bharat Petroleum Corporation Limited ने इसको किया है। इसके बाद देखिए which has become the first city in India to use ropeway service. Ropeway जो सर्विसेज हैं इसका उपयोग करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना है? Answer is Varanasi. Next question, which state government has developed country's first smartphone based e voting app? तो ये पहला स्मार्टफोन आधारित ई वोटिंग एप्लीकेशन है और इसको डेवलप किसने किया है? तेलंगाना की स्टेट गवर्नमेंट ने। Next question, who has launched country's first one health consortium to monitor bacterial and viral infection? तो जितने भी बैक्टीरियल वायरल संक्रमण हैं उनकी निगरानी के लिए इसको डेवलप किया है, किसने किया है? The answer is DBT. Next is Indian Railways operated two long distance goods train for the first time. ये जो दो ट्रेन है जो मालगाड़ी है ना, इनका नाम हमें बताना है। तो देखिए इनका नाम है त्रिशूल एंड गरुड़। तो ये जो दो मालगाड़ी है ये लंबी दूरी की मालगाड़ी है, पहली बार इंडियन रेलवे ने इनका संचालन या इसको ऑपरेट किया है। इसके बाद देखिए which state government has launched India's first e fish market application और इस एप्लीकेशन को नाम दिया गया है फिश वाले। तो आंसर हो जाएगा असम। और इस, इस एप्लीकेशन के थ्रू देखिए काफ़ी सारी मदद जो है वो ई मार्केट को होगी, यानी फ़िश मार्केट को होगी, या कह लीजिए गुणवत्ता वाली जो फिशेज़ हो गई, इसके अलावा उनका जो भी फीडिंग सिस्टम हो गया, पूरे सभी चीज़ों को हेल्प किया जाएगा। इसके बाद है where will India's first vertical lift railway sea bridge new Pamban bridge इसको नाम दिया है, ये कहाँ बनाया जाएगा? The answer is Tamil Nadu में इसको बनाया जाएगा। इसके बाद है which has become the first state in the country to start organised cultivation of cinnamon. Cinnamon होता है देखिए दालचीनी, तो इसकी खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन प्रीमियर लीग में एक टीम के खिलाफ थाउजेंड रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पर Rohit Sharma. Next question, where was India's first sports arbitration centre inaugurated? The answer is Ahmedabad, जो कि कहाँ पर है फ्रेंड्स? गुजरात स्टेट में है। तो भारत का जो पहला स्पोर्ट आर्बिट्रेशन सेंटर है इसका उद्घाटन किया है गुजरात राज्य के अहमदाबाद में। इसके बाद है Which ministry has launched country's first all India toll free helpline Elder Line Elder Line to ensure the safety of the elder population? तो जितने भी एल्डर पॉपुलेशन हो गए यानी बुजुर्ग आबादी हैं, उनकी सुरक्षा के लिए एक हेल्पलाइन है, इसको कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? The answer is ministry of social justice and authorisation यानी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने इसे लॉन्च किया। इसके बाद है who has become the first Indian player जिन्होंने टेन थाउजेंड रन स्कोर किए हैं टी ट्वेंटी में? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स विराट कोहली। इसके बाद देखिए, in which district the Khadi and village industry commission ने उड़ीसा का पहला सिल्क यार्न प्रोडक्शन सेंटर स्थापित किया? अब देखिए ये तो पता चल गया कि स्टेट है उड़ीसा, उड़ीसा का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे कटक, कटक डिस्ट्रिक्ट में इसको स्थापित किया गया। इसके बाद विच कंपनी जिसने इशू किया है इंडिया का पहला euro green bond? Answer is power finance corporation limited ने भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड जारी किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंपनी जिसने कमीशन किया है इंडिया का first plant to capture carbon dioxide? तो ये क्या करेगा कि एनवायरनमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करेगा और ये जो प्लांट है इसको कमीशन किया है किसने? टाटा स्टील ने। Next is who has launched India's first FASTag based metro parking facility और इसे दिल्ली कश्मीरी गेट मेट्रो स्टेशन में शुरू किया गया और ये फैसिलिटी शुरू करी है friends Paytm payments bank limited ने। Next is which has become the first private company uh, to enter into agreement with Indian Space Agency ISRO. तो ये पहली प्राइवेट कंपनी है जो इसरो के साथ uh, जिसने समझौता किया है। तो कंपनी का नाम है sky root aerospace. Next is कौन सी स्टेट है जो कब जो कि पहले स्थान पर है for in the installing solar pumps under the PM Kusum scheme. तो इस योजना के तहत सोलर पंप्स को इंस्टॉल करने में पहले स्थान पर कौन सा स्टेट है? तो आंसर हो गया फ्रेंड्स हरियाणा। अगला question, in which city country's first luxury bus boat service has been started? Answer is Srinagar. तो फ्रेंड्स श्रीनगर में देश की पहली लग्जरी बस बोट सेवा शुरू की गई।
नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, the country's first nuclear missile tracking ship has been launched, इसका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इसका नाम है I N S Dhruv. Next question है, where was country's first emergency landing strip built? The answer is Rajasthan में इसको बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, in which I I T institute India's first biobrick based building has been inaugurated? तो ये कौन से आई I T संस्थान ने उसका उद्घाटन किया है? Answer is I I T Hyderabad. Next is what is the name of India's first floating missile test range? और इसका नाम है I N S Anvesh, इसका नाम है। Next is where will India's first dugong conservation reserve, तो ये कंजर्वेशन रिजर्व है, इसको कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? Answer is Tamil Nadu state में। Next is which has become the first Asian country जिसने प्लास्टिक पैक्ट को लॉन्च किया है, और भारत जो है वो पहला ऐसा एशियाई देश बना है जो कि प्लास्टिक समझौते को इसने शुरू किया। Next is which has become India's first e vehicle friendly highway? Answer is Delhi Chandigarh highway, जो कि भारत का पहला ई वाहन अनुकूलन राजमार्ग बन गया है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has developed India's first indigenous motorised wheelchair, और इस व्हील चेयर का नाम है न्यू बोल्ट, तो इसको डेवलप किया है आईआईटी मद्रास ने। Next is the government of India has launched country's first quantum computer simulator tool kit. What is the name of this tool kit? तो हमें बताना है इस क्वेश्चन में कि इस टूल किट का नाम क्या है। The answer is Q SIM. तो इस टूल किट का नाम है friends Q SIM. Next is where will the first AYUSH university of Uttar Pradesh be opened? Answer is Gorakhpur. तो फ्रेंड्स गोरखपुर में उत्तर प्रदेश का पहला आयुष विश्वविद्यालय खोला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है where was India's first roving cinema hall established? Answer is Leh Ladakh, जहां पर पहला रोविंग सिनेमा हॉल स्थापित किया गया। इसके बाद है which has become India's first e vehicle friendly highway? The answer is Delhi Chandigarh highway. तो ये दोबारा से रिपीट हुआ है क्वेश्चन, बट कोई बात नहीं, दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, इंडियाज फर्स्ट स्मोक टावर, इसे किस शहर में स्थापित किया गया है? Answer is new Delhi. तो ये कंट्री का पहला स्मोक टावर है, तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला question, which crypto currency exchange has become India's first crypto unicorn? Answer is coin D C X, जो कि क्रिप्ट भारत का पहला क्रिप्टो यूनिकॉर्न बन गया है। Next is which has become the first national park जहां पर सैटेलाइट फ़ोन का यूज़ किया जाएगा। तो पहला ऐसा नेशनल पार्क बना है काजीरंगा, और काजीरंगा नेशनल पार्क बात करते हैं कौन से स्टेट में है, तो ये फ्रेंड्स असम स्टेट में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which has become India's first water plus city? Answer is Indore, जो कि है मध्य प्रदेश में। अगला question, which city has become the first city in India to provide high quality drinking water? Answer is Puri. तो पुरी ऐसा पहला शहर बना है जहां पर हाई क्वालिटी ड्रिंकिंग वाटर प्रदान किया जाता है। Next is which is the first high court which will have live streaming of court proceedings? तो जिसमें जो अदालत की कार्यवाही होती है ना उसकी पूरी लाइव स्ट्रीम की जाती है और ऐसा करने वाला पहला जो हाई कोर्ट बना है वो है Gujarat high court. Next question is which company will build India's first green hydrogen plant? I answer हो जाएगा Indian Oil Corporation. Next is India's first five star hotel is built over which railway station? तो अभी ये जो, अ, होटल है ना ये रेलवे स्टेशन के ऊपर बनाया गया है और रेलवे स्टेशन का नाम है गांधीनगर गुजरात। क्वेश्चन है अगला, India's first fresh water floating tunnel aquarium has been set up at which railway station? तो answer is Bengaluru city railway station. Next question, where will India's first maritime arbitration centre be set up? The answer Gandhinagar is the right answer, जहां पर भारत का पहला मैरीटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है which has become India's first electric vehicle city? Answer is Kevadia. तो फ्रेंड्स केवड़िया भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन शहर बन गया है। इसके बाद देखिए in which state country's first mucormycosis unit has been set up, जो कि ब्लैक फंगस इन्फेक्शन के साथ डील करता है और इसे कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो आंसर है Madhya Pradesh. Next is from where to where has the ministry of railway started the country first oxygen express train? तो कहाँ से कहाँ तक ये एक्सप्रेस ट्रेन शुरू की गई है? आंसर हो जाएगा देखिए यहाँ पे Mumbai to Visakhapatnam is the right answer. Next question पे बढ़ते हैं, which has become the first, uh, ministry of railway started, uh, ये हमने कर लिया है Mumbai to Visakhapatnam is the right answer. First railway station in Maharashtra to be awarded gold certification as per IGBC rating. तो पहला कौन सा ऐसा महाराष्ट्र का रेलवे स्टेशन है जो कि गोल्ड सर्टिफिकेशन से सम्मानित हुआ है? Answer is Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal. Next is who has built India's first indigenous drone defence dome, जिसका नाम है इंद्रजाल। तो इसको किसने बनाया है? तो इसको डेवलप किया है ग्रीन रोबोटिक्स कंपनी ने। नेक्स्ट है which has become first rabies free state in India? Answer is Goa. तो फ्रेंड्स गोवा भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य बन गया है।
अगला question, which Indian village has become the first village in India to vaccinate all its adult population? तो वहाँ की जितनी भी वयस्क आबादी है उन सभी का वैक्सीनेशन करने वाला भारत का जो पहला गांव बना है वो है Vayan. The answer is option D. Next is, in which country has the Union Cabinet approved the opening the first Consulate General of India? Answer is Maldives. Next question है देखिए, which has India's first, where has India's first agriculture export facilitation centre been launched? Answer is Maharashtra Pune, जहां पर भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र शुरू किया गया। इसके बाद देखिए, which has become the first state in India to adopt online flood reporting system? तो पहला ऐसा कौन सा राज्य बना है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा Assam is the right answer. Next question है,
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has launch India's first high speed commercial delivery e scooter और इसका नाम है हरमन 75। तो इसे लॉन्च किया है फ्रेंड्स कबीरा मोबिलिटी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where was India's first vertical forest tower Mana Foresta built? तो भारत का पहला जो वर्टिकल फॉरेस्ट टावर है इसको नाम दिया है माना फोरेस्टा, इसे कहाँ बनाया गया था? The answer is Bengaluru is the correct answer. Next is, in which state India's first electric vehicle lithium battery plant will be set up? तो ये भारत का पहला लिथियम बैटरी प्लांट है और इसको स्थापित किया जाएगा कर्नाटक स्टेट में। Next question is, where has become India's first 14 lane expressway? तो ये 14 लेन एक्सप्रेसवे है और ये कौन सा बना है? Delhi Meerut expressway. Next is, Bharat का पहला स्टेट या यूटी कौन सा है जिसने डिक्लेयर किया है, जिसको टीबी मुक्त घोषित किया गया है, और ये है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप जो कि क्या है, एक यूनियन टेरिटरी है जिसे टीबी, अ, डिक्लेयर, फ्री डिक्लेयर किया गया। अगला क्वेश्चन है, where has India's first transgender community desk opened? Answer is Telangana. तो फ्रेंड्स तेलंगाना में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क खोला गया है। अगला question, in which state India's first forest medicine centre has been opened? Answer is Uttarakhand. तो जो भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र है इसे उत्तराखंड में खोला गया। Next is, which has become the first union territory of India to launch carbon watch app? Answer क्या हो जाएगा? देखिए Chandigarh is the correct answer, जो कि भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है जिसने कार्बन वॉच ऐप को लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, which has become the first state in India to present paperless budget?
Correct answer is Uttar Pradesh. Next is Bharat का पहला international cruise terminal Sagarika has been set up in which state? The correct answer is Kerala. और इसका नाम भी ध्यान रखिएगा, सागरिका है इस टर्मिनल का नाम। नेक्स्ट इज भारत का पहला, अ, सेंट्रलाइज्ड एसी रेलवे टर्मिनल ये कहाँ पर सेटअप किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इसे बेंगलुरु में सेटअप किया जाएगा। Next is where has India's first wetland conservation management centre has been set up? Answer is Chennai. तो भारत का जो पहला आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन केंद्र है इसे चेन्नई में स्थापित किया गया है। Next is in which state India's first gender park is being built? Answer is Kerala. Next question है India's first ski park will be built in which state? Answer is Himachal Pradesh, जहां पर भारत का पहला स्की पार्क बनाया जाएगा। इसके बाद है India's first labour movement museum will be set up in which state? The correct answer is Kerala. Sorry, Kerala is the right answer, जहां पर पहला श्रमिक आंदोलन संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है देखिए the country's first igloo cafe has been open in which union territory? The correct answer is Jammu and Kashmir, जहां पर देश का पहला इग्लू कैफे खोला गया। अगला क्वेश्चन है in which state country's first leather park has been established? The correct answer is Uttar Pradesh. अगला क्वेश्चन, देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क ये किस शहर में बनाया गया है? तो शहर का नाम है सांची। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, किस राज्य में देश का पहला फायर पार्क का उद्घाटन किया गया? तो ये बना है उड़ीसा स्टेट में। तो ध्यान रखेंगे उड़ीसा स्टेट में पहला फायर पार्क का उद्घाटन किया गया। इसके बाद इन विच स्टेट जहां पर कंट्री का पहला टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर को स्थापित किया जाएगा और स्टेट का नाम है फ्रेंड्स कर्नाटका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है अगला, who has launched India's first cattle genomic chip जिसको नाम दिया है इंडी गाओ। तो इसे लॉन्च किसने किया है? Answer is doctor Jitendra Singh. Next is which IIT institute has developed India's first indigenous motor for e rickshaw और ये किसने डेवलप किया? आईआईटी मद्रास ने। इसके बाद देखिए इंडिया का पहला हार्ट फेलियर बायोबैंक का उद्घाटन किया गया है किस राज्य में? तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा यहाँ पे केरला में इसका उद्घाटन किया गया। Next is India's lightest metro train and Pune first metro. ये पुणे की पहली मेट्रो है और इंडिया की सबसे हल्की मेट्रो है। इसे कौन सा, मतलब कौन सा देश है जो इसे बना रहा है? इसे बना रहा है Italy. Next is India's first pod taxi, ये कहाँ पर चलेगी? तो ये चलेगी नोएडा में। अगला क्वेश्चन, कौन सा आईआईटी इंस्टीट्यूट है जिसने इंडिया का पहला टेम्परेचर रिकॉर्डिंग डिवाइस को लॉन्च किया है, जिसको नाम दिया है एमपी टैग? तो एमपी टैग को जो डेवलप किया है वो आईआईटी रोपड़ ने इसे डेवलप किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which city of India will be developed as a sports city? Answer is Ahmedabad. Next question, where is India's first under sea tunnel being built? तो समुद्र के अंदर जो टनल है वो सबसे पहले कहाँ बनाई जा रही है? Answer is Mumbai. Next is, where will India's first geothermal field development project be setup? और इसे कहाँ सेटअप किया जाएगा? तो इसे लेह में भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट इज, भारत का सबसे बड़ा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का स्थापना ये कहाँ की जाएगी? द आंसर इज गुजरात में इसकी स्थापना की जाएगी। Next is, where was the first book village of state of Kerala built? तो केरल राज्य का जो पहला बुक विलेज है ये कहाँ बनाया गया था? Answer is Kollam. Next question, in which state और यूटी जहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा खादी नेशनल फ्लैग का उद्घाटन किया गया है? तो इसका उद्घाटन किया गया है लेह में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, भारत में दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन ये कहाँ पर शुरू हुआ है? तो हिमाचल प्रदेश में एक जगह है काजा, यहाँ पे इसे शुरू किया गया। नेक्स्ट इज, भारत का सबसे बड़ा ओपन एयर फनरी किस राज्य में खोला गया है? फ्रेंड्स, उत्तराखंड में इसको खोला गया है। अगला क्वेश्चन है, in which city India's tallest air purifier tower has been inaugurated? तो इसका जो उद्घाटन है वो चंडीगढ़ में है और ये भारत का सबसे ऊंचा एयर प्यूरीफायर टावर है जिससे एयर को प्यूरीफाई किया जाता है। अगला है, where has the world highest road at an altitude of 18,600 feet? तो इसका जो उद्घाटन है ये लेह लद्दाख में इसका किया गया और ये दुनिया की सबसे ऊंची सड़क है। इसके बाद क्वेश्चन है देखिए, in which state of India जहाँ पर हाईएस्ट इंडिया का हाईएस्ट हर्बल गार्डन है इसका उद्घाटन किया है? तो उत्तराखंड में इसका उद्घाटन किया गया। अगला क्वेश्चन है कि किस स्टेट में भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट स्थापित किया जाएगा? तो तेलंगाना में ये प्लानिंग है कि सबसे बड़ा जो फ्लोटिंग सोलर प्लांट है इसको स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट इज, भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो फिर वही देखिए क्वेश्चन पूछने का तरीका वही था, सिर्फ हल्की सी यहाँ पे लैंग्वेज चेंज हुई है। एशिया का सबसे बड़ा केटल पार्क इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो फ्रेंड्स तमिलनाडु स्टेट में इसका उद्घाटन किया गया। इसके बाद देखिए, who has become the first Indian actor जिसको यूएई का गोल्डन वीज़ा मिला? तो पहले भारतीय अभिनेता हैं संजय दत्त जिनको यूएई का गोल्डन वीज़ा मिला। अगला क्वेश्चन है, who has become the first Indian to win mixed martial art world title?
तो इस टाइटल को जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? Arjun, Arjan Singh Bhullar is the right answer. Next is Ajanta Neog किस राज्य की पहली फाइनेंस मिनिस्टर बनी है? Answer is Assam. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि असम राज्य की पहली फाइनेंस मिनिस्टर का नाम बताइए, तो आंसर is Ajanta Neog. अगला क्वेश्चन, इन विच स्टेट जहां पर इंडियन आर्मी ने पहला green solar energy harnessing plant को शुरू किया? तो इस राज्य का नाम बताना है, Sikkim is the correct answer. Next है, who has become the first MP to become a captain in the Indian army? तो भारतीय सेना में कैप्टन बनने वाले पहले सांसद कौन बने हैं? अनुराग ठाकुर। अगला क्वेश्चन है, इंस्टाग्राम पर 100 मिलियन फॉलोअर्स पाने वाले दुनिया के पहले भारतीय क्रिकेटर बने हैं विराट कोहली। तो ये पहले इंडियन क्रिकेटर हैं जिनके इंस्टाग्राम पे 100 मिलियन फॉलोअर्स हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where has country's first amputee clinic been inaugurated? The correct answer is Chandigarh. Next is, where has first Khelo India sports school been launched? तो शिलोंग शहर में देश का पहला, अ, खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पाने वाले पहले भारतीय कौन थे जिनको सबसे पहली जो कोविड वैक्सीन है वो लगी थी? उनका नाम है मनीष कुमार। अगला क्वेश्चन है, which has become the first state with two air strip on the expressway for landing takeoff of fighter planes? तो जितने भी फाइटर प्लेन्स हैं उनके लैंडिंग टेक ऑफ के लिए एक्सप्रेसवे पे दो एयर स्ट्राइप बनाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? Answer is Uttar Pradesh. अगला क्वेश्चन, ओके, यहाँ पर हमारे सारे के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं और ये वीडियो देखना आपको काफ़ी मदद करेगी क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली एक से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Thank you so much for watching this session.